नमस्कार दोस्तों, Gautam Automobile में आपका स्वागत है। तो देख सकते हैं आज जो हमारे पास बाइक आई है यामाहा की R one five version two. तो इसमें जो प्रॉब्लम आया है दोस्तों देख सकते हैं, इसका जब भी हम ब्रेक ले रहे हैं तो एकदम क्लच की तरह काम कर रहा है। देख रहे हैं ब्रेक जो है बिल्कुल काम नहीं कर रहा है, इसका ब्रेक जो है कि पूरा का पूरा ख़राब हो चुका है। जब भी इस तरह का आपके बाइक में अगर प्रॉब्लम आ जाए तो आपको क्या करना चाहिए, अगर आप एक एज मैकेनिक हैं या ये आपका पर्सनल बाइक है या आप एक कस्टमर हैं, तो इसका जो बॉकेट होता है दोस्तों वो ख़राब हो चुका है। तो देख सकते हैं बॉकेट आप देख सकते हैं सात सौ सत्तर रुपये का इसका बॉकेट है, पार्ट्स नंबर सारा कुछ आप देख सकते हैं। तो ये यामाहा का है, यामाहा कंपनी का ये जेन्युइन बॉकेट है, आप देख सकते हैं। और इसमें होता क्या है, क्यों ये ख़राब हो जाता है, इस वीडियो में आपको फुल जानकारी, एक एक जानकारी आपको देने वाले हैं। तो चलिए पहले तो हम इसे ओपन कर लेते हैं और ओपन करके आपको दिखाते हैं कि इसमें क्या-क्या आपको मिलने वाला है। तो देख सकते हैं एक स्प्रिंग आ जाएगा दोस्तों, एक लॉक आ जाएगा और एक वाशर आ जाएगा और एक रबड़ का जो होता है ऊपर से कवर आ जाएगा। और देख सकते हैं यहाँ पे ओरिंग दिख रहा होगा दोस्तों रबड़ का, तो यही जो होता है ना वो क्या कि कट जाता है। कटने के कारण क्या है कि हमारा ब्रेक जो है कि एकदम क्लच की तरह आप जब ब्रेक मारोगे तो एयर जो है एयर नहीं बना पाता है और उसके कारण क्या होता है कि हमारा ब्रेक नहीं लग पाता है। तो इस कंडीशन में हमारा एक्सीडेंट भी हो सकता है। तो इस कंडीशन में हमें इसे चेंज करना है। तो इसे चेंज करने का जो प्रोसेस होने वाला है दोस्तों, तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने ओपन कर लिया है इसे। यहाँ पे आपको दो स्क्रू मिल जाएगा आपको। तो और देख सकते हैं बहुत ही बुरा कंडीशन है दोस्तों। देख सकते हैं काफ़ी टाइम से इसमें लगता है कि ऑयल जो होता है ब्रेक ऑयल वो भी नहीं चेंज किया गया है। और यहाँ से आपको दस नंबर से इसका ब्रेक लीवर को ओपन कर लेना है। एम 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 का यहाँ पे बोल्ट आने वाला है। तो जैसे ही आप ओपन करोगे आप देख सकते हो यहाँ पे ये बॉकेट है दोस्तों लगा हुआ, जो बॉकेट हमने अभी आपको दिखाया। तो इस बॉकेट को यहाँ से हम बाहर रिमूव कर लेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे एक लॉक लगा हुआ होता है, तो इस लॉक को आपको नॉच ग्लास भी आता है, उससे भी आप ओपन कर सकते हैं, बट यहाँ लगाने में नहीं बन पा रहा है दोस्तों। देख सकते हैं इसका गैप बहुत ज़्यादा अंदर तक है और हमारा जो ग्लास है वो प्लायर है वो नहीं लग पा रहा है। तो हम यहाँ पे पेचकस की मदद से क्या करेंगे कि इसके लॉक को हम बाहर कर लेंगे। इस तरह से आपको बाहर कर लेना है और देख सकते हैं इसका बॉकेट और इसमें जो ऑयल था वो बाहर आ चुका है। और इसमें गंदगी देख सकते हैं दोस्तों, कितना क्रीम टाइप का गंदगी इसमें बैठ चुका है। और इसमें तो पतला पतला हॉल होता है, जैसे ही आप ब्रेक को लेते हैं तो यहाँ से एयर बनता है और ऑयल अंदर जाता है और पंप द्वारा जो बॉकेट तक जा करके हमारा ब्रेक। तो यहाँ पर हम इसे अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे पहले। जब भी आप नया लगाएं तो इसे अच्छी तरह से पूरा क्लीन कर लें और आप पे एयर मारने का अगर व्यवस्था हो तो आप एयर का भी प्रयोग कर ले। देख सकते हैं यहाँ पे दो हॉल आपको दिख रहा होगा किस तरह से भराया पड़ा हुआ था पूरा। तो ये अच्छी तरह से ब्रेक हमारा नहीं काम। तो देख सकते हैं बजाज कंपनी का यहाँ पे हमने ब्रेक ऑयल ले लिया है डॉट फोर।
तो चलिए हम इसमें पहले डाल देते हैं और देखते हैं कि हमारा जो इसमें हॉल है वो क्लियर हो पाया है या नहीं। तो देख सकते हैं पूरा ऑयल जो है दोस्तों एकदम बाहर हमारा गिर निकल जा रहा है। और देख सकते हैं यहाँ पे हमने न्यू वाले बॉकेट को ओपन कर लिया है और अब हम लगाने जा रहे हैं इसे। तो कैसे लगाना है, स्प्रिंग जो है इसके बिल्कुल आगे आने वाला है, वाशर यहाँ पे आ जाएगा और इस तरह से ले करके आपको इसे अपने हाथों से अंदर बहुत आसानी से डालना है दोस्तों, नहीं तो ये आपका सात सौ रुपये का बॉकेट बर्बाद हो सकता है। ज़रा सा भी अगर कटा तो ये सही से काम नहीं करेगा, एयर लीकेज करना। और उसके बाद यहाँ पे लॉक को लेकर के इस तरह से आपको लगाना है और अपने हाथों से पुश करना है। पुश करके पेचकस की मदद से आपको लॉक को अंदर एक घाट बना हुआ होता है, उस घाट पे जा कर के आपको इस तरह से बैठा देना है। देख सकते हैं इस तरह से हमारा एक साइड बैठा है, एक साइड नहीं, एक साइड पहले बैठाना है, उसके बाद दूसरे साइड आप पुश करेंगे तो ऑटोमेटिक बैठ जाएगा। और देख सकते हैं इस तरह से इसका जो कवर आ जाता है रबड़ का दोस्तों, ऊपर से जो रहता है वो आपको इस तरह से लगा देना है। और उसके बाद चलिए हम इसमें जो ब्रेक ऑयल था दोस्तों, उस ब्रेक ऑयल को हम डाल लेते हैं और देखते हैं कि हमारा डिस्क सही हो पाया है या नहीं, काम करता है अच्छे से या नहीं। तो देख सकते हैं ऑयल तो हमने डाल लिया है। अब चलिए इसके लीवर को जो है हम लगाते हैं। तो इस तरह से हम लीवर को पहले यहाँ पे टेन एम एम का जो बोल्ट आएगा इसे अपने हाथों से लगा लेंगे और देख सकते हैं लग चुका है। और हल्का हल्का हम इसे पंप करेंगे। देख सकते हैं इस तरह से ब्रेक को आपको पंप करना है। उसके बाद आप चाहे तो इसे टीरिंग से आप फुल टाइट भी कर सकते हैं, करना ही है आपको। तो देख सकते हैं यहाँ पे हो चुका है हमारा। और अब हम धीरे धीरे पंप करेंगे तो देख सकते हैं क्योंकि ये कंप्रेसर पे काम करता है दोस्तों, तो इस ईयर बनने में थोड़ा सा टाइम लगता है। नीचे में देख सकते हैं यहाँ पे बॉकेट होता है जिसमें हमारा पिस्टन लगा हुआ होता है और वो हमारे डिस्क पैड को पंप करता है आगे की तरफ और हमारा डिस्क ब्रेक काम करता है। तो यहाँ से हमने ऑयल को हल्का ईयर को निकाला है ताकि जो भी इसमें ईयर हो तो वो निकल जाए। और देख सकते हैं किस तरह से इसमें एक बुलबुला टाइप का उठने लगा। देख रहे हैं कितना हमारा ऑयल है, जब भी ब्रेक ले रहे हैं तो कैसे जंप कर रहा है। तो इस टाइप का जितना ज़्यादा आपका जंप करेगा दोस्तों उतना सॉलिड आपका ब्रेक लगने वाला है इसमें। देख सकते हैं। तो देख सकते हैं ब्रेक जो है हमारा बिल्कुल हार्ड हो चुका है। आप देख सकते हैं एक बार हम इसके व्हील को भी नचाकर आपको दिखा देते हैं कि हमारा ब्रेक काम कर रहा है सही से या नहीं काम कर रहा है। तो चलिए इसके कवर को हम पहले ऊपर से पैक कर लेते हैं। यहाँ पे दो स्क्रू आपका आ जाएगा, अच्छी तरह से लगा देना है यहाँ पे ताकि ऑयल लीकेज ना हो। और यहाँ पे हमने लगा दिया है और इसे फुल टाइट कर लेते हैं एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से। तो देख सकते हैं हमारा ब्रेक बन चुका है और हम अब चक्के को घुमाते हैं। देख सकते हैं ब्रेक हमारा सॉलिड काम कर रहा है दोस्तों। देख सकते हैं ब्रेक जो है हमारा बन चुका है। तो इस तरह से आप भी अपने घर पे डिस्क बॉकेट को लगा सकते हैं। बिल्कुल आसान तरीका है दोस्तों, ज़्यादा कुछ आपको ज़रूरत पड़ने वाला नहीं है। तो वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो thank you, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह का टेक्निकल वीडियो लेकर।